आज आपको बताऊंगा जो notification UGC का आया कि कैसे अपनी fees इनके मुह में हाथ देकर वापस आप निकाल पाएंगे जो गरीब घर के बच्चे हैं उनका पैसा भी ये लोग खा जाते हैं बट ऐसा अब ये कर नहीं पाएंगे क्योंकि अब UGC ने जो notification दिया है जाकर सीधा जाकर उनके टेबल पे रख देना जो मना करें कि नहीं हम अपकी fees वापस नहीं करेंगे दोस्तों fee refund policy fee refund policy देखा जाए तो UGC दुआरा 2018 में भी कुछ गाइडलाइन्स दी गई थी बट उसका जालत तर युनिवरस्टी जितनी भी private युनिवरस्टी चलती हैं या फिर colleges चलते हैं उन्होंने उसका पालन ही नहीं किया मतलब की रद्दि के धेर में उठाकर डाल दिया जैसा मैंने कई बार अपनी वीडियो के माध्यम से आपको बताया है कि दोस्तों जितनी भी private युनिवरस्टी चलती हैं उन्हें से बहुत सारी युनिवरस्टी सिर्फ ठग विद्या का इस्तमाल करती हैं मतलब की ठगों की तरह वो काम करते हैं आपका पैसा लूट लेते ह और हर साल लाखो करोडो रुपे ये private जो कुछ युनिवरस्टी जो ठगों की तरह एडमिशन लेते हैं वो इसी बात से पैसा ले लेते हैं कि स्टूडेंट के एडमिशन लिये इस्टूडेंट ने एडमिशन कैंसिल भी करा लिया बट उसको एक रुपया तक वापस नहीं फीस वापस कर नहीं रही है पर अब ये युनिवरस्टी जितनी भी private युनिवरस्टी हैं या colleges हैं अब ऐसा नहीं कर पाएंगे अगर ऐसा करते हैं और आपको अपने अधिकार पता है और आप सीधा जाकर UGC को complaint करें तो इन पर action होगा कैसे आप करेंगे complaint UGC के उस portal भी बहुत जल्दी वीडियो लेकर आएंगे पर मैं आज आपको बताऊंगा जो notification UGC का आया कि कैसे अपनी फीस इनके मुह में हाथ देकर वापस आप निकाल पाएंगे इन युनिवरस्टीज को इन ठगों से कैसे अपने पैसे वापस ले पाएंगे उसके बारे माज ये इसको explore and review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जाना चाले हैं दोस्तो हाला कि बहुत सारी हमने वीडियो बनाई और अक्सर अपनी वीडियो में आपको बोलते भी हैं कि आपको अपने अधिकार पता होने चाहिए बर कई बार आपने light की ले जाते हैं हर वीडि एची वीडियो आपके लेकर आने के लिए और आप पहली बार आए हमारे चैनल पर अभी चैनल को subscribe करें ताकि इसी तरह की educational वीडियो आप तक पोच सके सबसे पहले अब आप दोस्तों कैसे पता लगाएंगे क्या notification आया है उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा सबसे पहले तो आपको जाना पड़ेगा UGC की official website पर आप कैसे जाएंगे सबसे पहले तो आप login कर लीजिए www.ugc.gov.in जैसे ही आपने ये interface खोला जैसे ही आपकी system पर interface सामने खुल जाता या phone में खुल जाता है तो आप सबसे नीचे आजाईए यहाँ पर लिखा हुआ है notice help line number at UGC आप यहाँ पर देख रहे होंगे और यही पर साथ में उपर लिखा हुआ है notice के बारे में notice में आप जब जाएंगे यहाँ पर तो notice में ही refund policy के बारे में notification दोस्तों mention है यहाँ पर दोस्तों आप notice में जाकर देखेंगे तो यहाँ पर इस notice की बात 3 जुलाई 2023 में यह notice अभी अभी सामने आया है जिसमें यह बात की जा रही है कि UGC का जो letter है regarding fee refund policy वो क्या कहता है जैसे मैंने आपको बताया कि 2018 में भी आया था notification अब दोस्तों में लेकर चलता हूँ आपको उस notification पर जो notification सामने यह आया है दोस्तों क्या बोलता है यह इसमें हलागी 5 slab बना रही गए है कि कैसे आप अपनी fees refund लेंगे बड़ी 5 slab जो बनाए गए है ना एक दो तीन चार पांप जिसमें 100% fee कब वापस मिलेगी 90% कब मिलेगी 80% fees कब मिलेगी 50% fees कब मिलेगी अब यहाँ पर एक game खेलेंगे यह ठग लोग आपके साथ में यह क्या करेंगे कि मान लीजिए कि आपने जाकर अपनी fees जमाकी 20,000 रुपे उस course की fees ती 1,00,000 रुपे तो यह ऐसा बोल सकते हैं आपको कि हम जो fees deduction करेंगे उस total fees का मान लीजिए 1,00,000 का अगर वो 10% काटते हैं तो कितना होता है 10,000 रुपे पर जो आपने 20,000 जो fees दी है उसका 10% कटना चाहिए ना कि पूरी fees का अब यहाँ पर तो यह बात भी की गई है कि यहाँ पर अगर आप October तक October मतलब 31 October तक अगर आपने admission कोई भी अपना cancel करवाया तो उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ जो यह universities होंगी 1,000 रुपे काट सकते हैं आपके उससे जादा यह पैसे नहीं काट सकते हैं आपके 1,000 इनको छूट है कि 1,000 रुपे आप लोग रख लो क्योंकि यह लोग चोर हैं बहुत सारी बेकार गटिया universities हैं जो यह monopoly चलाती हैं मतलब इस तरह से students से बात करती हैं जैसे कि student ने admission लेकर बहुत बड़ा कोई पाप कर लिया है in universities में क्योंकि आप लोग हमें जब message करते हो यह comment करते हो बहुत सारे students जो गरीब घर के बच्चे हैं उनका पैसा भी यह लोग खा जाते हैं बट ऐसा अब यह कर नहीं पाएंगे क्योंकि अब UGC ने जो notification दिया है जाकर सीधा जाकर उनके table पे रख देना जो मना करें कि नहीं हम अपकी fees वापस नहीं करेंगे यही जो notification आया है लिंक मैं नीचे description box में दोस्तों डाल दूँगा PDF कर प्रिंट आउट निकालना और जाके table पे रख देना जहां पर वो admission in charge बैठा होता है जिसको बात तक करने की तमीज नहीं होती यहाँ पर mention है सब चीजे मान लीजिए कि 31 October तक आपने अपना admission cancel करवा लिया तो 1000 पे formally noticed last date of admission मतलब कि इन्होंने एक 15 दिन का notice दिया कि हम 15 दिन के अंदर-अंदर admission जो ले रहे हैं वही लेंगे उसके बाद last date खतम हो जाएगी तो उसके अनुसार अगर आप हिंदी को translate करें देखेंगे इसमें लिखा हुआ है परवेश की आपचारिक रूप से मतलब की जो पर सूचित अंतिम तिथी बनेगी 15 दिन के पहले उसमें अगर आप जा कैंसर करवाते हैं तो आपको 100% fees वापस कर दी जाएगी और या फिर less than 15 days अगर 15 दिन से कम का समय रहा the formally noticed last date of admission तो यहाँ पर आपको 90% fees आपकी वापस की जाएगी 10% ये लोग काट सकते हैं दोस्तों आप किसी भी university के कोई भी documents verify करवाना चाते हैं, verification के काफी सारे process होते हैं पर जैसा मैं हमेशा अपनी वीडियो के माध्यम से बोलता हूँ कि RTI एक बहुत अच्छा option होता है, government process के थ्रूँ आपकी documents verify हो जाते हैं फिर भी आप चाहे तो सिधा university से ही verify करवा सकते हैं universities अपनी website पर detail डालके रखती हैं या फिर RTI लगवाएं इसमें हम आपकी मदद कर सकते हैं और अगर कोई भी document किसी भी university से आपने लिए हैं अब further documents आप निकालना चाते हैं, migration, degree, LOR, transcript कुछ भी निकालना चाते हैं और आप university से बहुत दूर हैं, आप helping hand चाते हैं तो हो सकता इसमें भी हम आपकी कोई मदद कर सकें, कोई भी documents जो आपके university में भी pending हैं और दोस्तों कोई भी आप मदद चाते हैं, west process में या फिर degree को verify करवाने के लिए आप हमसे भी contact कर सकते हैं, 80% ये लोग दोस्तों आपकी fees कब काट सकते हैं, जो आपने इनको fees दी हैं उसमें लिख 15 days or less, after the formally notice the last date of admission, मतलब की परवेश की अंतिम्तिती और चारिक रूप से अधी सूचित होने के बाद, मतलब की जो date थी last date, उसके बाद भी 15 दिन या उससे कम के समय आपके पास था, उसमें आपने जाकर notify कर दिया कि हमें admission आपकी इस university में नहीं लिना है, तो वो आपकी 80% fees वापस करेंगे, 70% कब करेंगे, admission के last date निगल गई, 15 से और 30 दिन के बीच में आप जाते हैं, आप बोलते मुझे admission नहीं लेना है, तो भी आपको 70% fees वापस मिल जाएगी, पर यहाँ पर एक अधिकार और दिया इन लोगों को, अब आपकी fees कोई भी refund कब नहीं कर सकती है, वो भी आप समझ लें, जैसे कि more than 30 days after formally notified last date of admission, मतलब last date जो admission थी, वो बता दी, उसके बाद भी 30 days से जादा हो गए, आपने admission अब तक cancel नहीं कराया, बाद में आप जाते हैं, मतलब आप जाएंगे, फरवरी में, जनवरी मार्च में जाते हैं, admission हो गया 23 में, और 24 में exam होने या first semester के exams होते हैं, जिसके December जनवरी में, तो obviously बात है, अगर exam time पे है, तो आपकी fees वो वापस करेंगे नहीं, जो जितनी आपने fees इन लोगों को दी है, तो यहाँ पर ये fees आपको वापस नहीं करेंगे, दोस्तों जितनी भी ये private universities चलती हैं, ये colleges चलती हैं, ना ही तो कोई आपकी पूरी fees रख सकता है, और ना ही कोई भी आपके original documents, अगर ऐसा करती हैं ये universities या colleges, इनके आप complaint करें, UGC को complaint कैसे करेंगे, जो मैं अगला वीडियो लेकर आँगा, ये बहुत जल्दी, how to complain to UGC, मैं ऐसी एक वीडियो लेकर आँगा, उस वीडियो को आप देखना ज कि आप क्या जानना चाते हो ओर detail में, मैं उस पर भी वीडियो लेकर आँगा, पर कोई भी private university या कोई भी college अब बदमाशी करें, सीधा उसके हाथ में जाके notification देना, हाला कि ये बदमाश्ट लोग आपकी इस बात को मानेंगे नहीं, और नहीं अगर मानते हैं, तो application लिकर द का वीडियो, हमारे इस वीडियो को जादे जाद आपने दोस्तों परिजन परिवार तक पहुचाएं, ताकि किसी की भी fees, मतलब की कोई hard earned money, ये चोर लोग ऐसे रखना पाए, मैं चोर इसलिए बोल रहा है, इन private universities हो, काफी सारी जो बेकार universities हैं, क्योंकि ये ऐसा करते हैं, ये आपकी hard earned money को आपसे ले लेते हैं, cheating के जरीए, cheating है दोस्तों ये, कोई cheating आपके साथ कर रहा है, ये ऐसा करते हैं, तो ऐसे लोगों complaint आपो करनी चाहिए, और आपको अपने अधिकारों के बारे में पता भी होना चाहिए.